भारतीय जनता पार्टी वो पार्टी है कि तुम करो तो सुभान अल्लाह, हम करे तो कैरेक्टर ढीला। भारतीय जनता पार्टी के चाल चरित्र और चेहरा सिर्फ झूठ बोलने का है। झूठ की खेती देश, राष्ट्र हित और राष्ट्र के लिए ये नकली ड्रामा करते हैं, नौटंकी करते हैं, देश को इमोशन के साथ जोड़ते हैं। अभी कुछ नहीं है, ये तो झलक है। अभी तो बॉर्डर पे ये करवाएंगे, इधर करवाएंगे, उधर करवाएंगे, हिंदू मुस्लिम करवाएंगे, बहुत कुछ होना बाकी है। 24 को जीतने के लिए बहुत, मतलब किसी भी हद तक गिर सकते हैं ये। MODI साहब देश देख रही है, चेहरा सामने आ चुका है कि MODI जी का चेहरा क्या है। यहाँ पे सारा खेल भारतीय जनता पार्टी के लोग खेल रहे हैं। यहाँ पे जो भी झूठ को सच, सच को झूठ बना रहे हैं कि ये लोग झूठ की खेती कर रहे हैं। और ये झूठ की खेती ज्यादा दिन नहीं चलेगा। एक दिन ऐसा भी आएगा कि राम मंदिर जो बनाए ना, वहाँ पे बाहर में इंजीनियर, डॉक्टर, आईएएस, आईपीएस को, अ, ये लाइन में खड़ा करवा के कटोरा लेके भीख मंगवाएंगे। और इनका सुपड़ा साफ होना तय है 2024 में। ये इनका अब पुनः सरकार नहीं बनेगी।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से कल जो चूक हुई है, दो लोग घुस गए हैं संसद के अंदर और कहा जा रहा है कि ये MODI सरकार की ही जो गलती बताई जा रही है कांग्रेसियों द्वारा। और आज जो है ये भी कहा गया है जो 15 जो सांसद है उसको बर्खास्त करेंगे, CONGRESS के जो 15 सांसद है। और बताया जा रहा है कि जो 15 सांसद बर्खास्त करने की वजह है जो है जो वो शोर मचा रहे थे, हंगामा कर रहे थे संसद में। तो उसमें हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं RAJKUMAR PASWAN जी। इसमें उनकी क्या राय है, ये भी कांग्रेसी हैं, कांग्रेसी समर्थक हैं, इन, इनकी क्या राय रखते हैं, इन्हीं से पूछते हैं।
मैं INDIA का समर्थक हूँ, अ, इंडियन, अ, INDIA गठबंधन जो है उसका समर्थक हूँ जी।
क्या जी जी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी वो पार्टी है कि तुम करो तो सुभान अल्लाह, हम करे तो कैरेक्टर ढीला। ये बता रहा हूं कि आज़ादी के सत्तर छिहत्तर साल बाद भी, आज़ादी के छिहत्तर साल बाद आज, आज तक इतनी बड़ी लोकतंत्र की हत्या नहीं हुई थी जो आज इस हिटलर शाही सरकार में CONGRESS पार्टी के 15 सांसदों को निकाल करके और बाहर का रास्ता दिखाया गया, 15 दिन के लिए बर्खास्त किया गया। तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है और मैं इसकी भर्त्सना करता हूं। और इसी, अ, संदर्भ में मुझे एक कविता याद आती है। वो कविता है कि जो भी कहूँगा सच ही नए साल की कसम, ताजा बना दामाद हूँ ससुराल की कसम, महंगाई का मारा हूँ रोटी दाल की कसम, हम गरीब आदमी हैं MODI सरकार की कसम। तो आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी के चाल चरित्र और चेहरा सिर्फ झूठ बोलने का है। झूठ की खेती देश, राष्ट्र हित और राष्ट्र के लिए ये नकली ड्रामा करते हैं, नौटंकी करते हैं, देश को इमोशन के साथ जोड़ते हैं। साहब, पुलवामा की घटना हुई थी, उसमें बहुत बड़े बड़े नेता लोगों ने सवाल खड़े किए, उस सवाल का जवाब नहीं मिला। आज कोई घटना इन नए संसद भवन के प्रांगण में हुआ और क्या कहते हैं आंख के सामने हुआ, जितने भी राज्यसभा सांसद और ये हमारे माननीय सांसद लोग थे वो, तो ये चीज पता चल गया ये किस लिए कर रहे हैं, 2024 का लोकसभा चुनाव जीतने के लिए। और ये अभी कुछ नहीं है, ये तो झलक है, अभी तो बॉर्डर पे ये करवाएंगे, इधर करवाएंगे, उधर करवाएंगे, हिंदू मुस्लिम करवाएंगे, बहुत कुछ होना बाकी है। तो ये 24 को जीतने के लिए बहुत, मतलब किसी भी हद तक गिर सकते हैं ये।
लेकिन जिस तरीके से आप आरोप लगा रहे हैं कि संसद में जो हुआ है भाजपा सरकार ने कराया है, लेकिन वहाँ पे भाजपा सरकार के अलावा भी तो CONGRESS सरकार भी तो थी, राहुल गांधी खुद मौजूद थे वहाँ पर।
तो आपके अनुसार राहुल गांधी जी ने करवाया, ये बताइए वो लोग किनके पास पे गए थे? भारतीय जनता पार्टी के माननीय सांसद के पास पे गए थे और वो जाकर के इस ढंग का तांडव किया, तो इसमें CONGRESS पार्टी का गलती है। MODI साहब देश देख रही है, 140 करोड़ आवाम जनता, भारत की जनता, INDIA की जनता देख रही है। अगर आप में जरा भी शर्म है, लज्जा है, और ये जो कहा जाता ना कि चेहरा सामने आ चुका है कि MODI जी का चेहरा क्या है, तो इसी के कारण आप उस दिन, वो दिन को क्यों भूल जाते हैं? उस दिन को क्यों भूल जाते हैं जब स्मृति ईरानी माननीय, अ, ये प्रधानमंत्री महोदय, अ, डॉक्टर मनमोहन सिंह को चूड़ियां भेजा करती थी, सदन में हंगामा खड़ा किया करती थी, और भी भा-, भाजपाई सांसद लोग हंगामा खड़ा किया करते थे, सदन को नहीं चलने देते। आज आपका सदन बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। आप सब पॉलिसी जरूर बनती है, न, ये योजनाएं जरूर बनते हैं, लेकिन जब देश पे बात आएगा, राष्ट्र पे बात आएगा, तो हम CONGRESS पार्टी के लोग, हम, अ, ये INDIA के लोग, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं।
लेकिन जिस तरीके से कहा जा रहा है कि बर्खास्त करना तो सही है ना, क्योंकि वो लोग संसद में हंगामा मचा रहे थे, इस तरीके का व्यवहार करना संसद के अंदर ना तो सही नहीं है ना।
आप NOORJAHAN जी, आपको बता दूं कि पहले भी हंगामा जब हुआ था तो ये बताइए CONGRESS के सरकार में कितने भारतीय जनता पार्टी के सांसदों को हमने बर्खास्त किया? कभी किया है क्या? लेकिन ये लोग जो हैं कि सिर्फ कहते हैं हम, हम कर, हम कुछ भी कर सकते हैं। आपको बता दूं कि 24 में जब सरकार गलती से सरकार आ गई तो ये भारतीय जनता पार्टी के लोग सदन में एक छोटी सी गलती पे बर्खास्त कर देंगे। राहुल गांधी जी को किस तरह से सस्पेंड किया गया, फिर कितना जल्दी वापस लाया गया। तो ये जब देखते हैं कि हम बैकफुट पे जा रहे हैं तो वो भीगी बिल्ली बन जाते हैं। लेकिन देश देख रहा है MODI साहब, अगर आपके पास छप्पन इंच का सीना है तो इसकी निष्पक्ष जांच करवाइए और CONGRESS पार्टी के माननीय सांसदों को पुनः बहाल कीजिए, नहीं तो आपको 24 में सुपड़ा साफ होना तय है।
लेकिन इसमें एक सवाल ये भी उठता है कि जब जो कार्रवाई चल रही है, इसके अंदर जांच करी जा रही है, लेकिन आप ही लोग जो हैं CONGRESS पार्टी के लोग प्रदर्शन करने पे उतर आते हैं, कहाँ तक सही है ये?
आपको नहीं पता है, जब शत्रुघ्न सिन्हा जी माननीय सांसद थे तो एक उनके हम शकल अंदर चले गए थे, किसके नाम पे? भारतीय जनता पार्टी के नाम पे। तो साहब यहाँ पे सारा खेल भारतीय जनता पार्टी के लोग खेल रहे हैं। यहाँ पे जो भी झूठ को सच, सच को झूठ बना रहे हैं। ये पूरा देश जो आधुनिक भारत कोई बनाया, बैलगाड़ी से लेकर राजधानी ट्रेन देने का काम किया, तो CONGRESS पार्टी की सरकार रही है, CONGRESS के लोग रहे हैं। भले ही हम दूसरे पार्टी से हैं और ये मेरी जो राजनीति है अलग है, हम समर्थक जरूर हैं INDIA का, लेकिन सच्चाई ये है कि आधुनिक भारत बनाने में CONGRESS पार्टी का बहुत बड़ा योगदान रहा है। राहुल जी के, राहुल जी के पूरे परिवार का रहा है, माननीय इंदिरा गांधी जी का रहा है, राजीव जी का रहा है, नेहरू जी का रहा है। तो आप उसको अनदेखी नहीं कर सकते। कल को ये, ये भी कहेंगे नाम बदल करके कि भेल गेल सेल और ये सारे चीज़ें ने हमने दिया, जिस तरह से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे जो चल रही है ना, तो इसलिए मैं बता देता हूँ कि ये लोग झूठ की खेती कर रहे हैं और ये झूठ की खेती ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। हम युवाओं को ये एक दिन ऐसा भी आएगा कि राम मंदिर जो बनाए ना, वहाँ पे बाहर में इंजीनियर, डॉक्टर, आईएएस, आईपीएस को ये लाइन में खड़ा करवा के कटोरा लेके भीख मंगवाएंगे।
आप लोग कह रहे हैं कि बीजेपी का षड्यंत्र था, वहीं पे एक महिला जो है वो पकड़ी गई है इसी में, वो कह रही हैं कि हमें रोजगार ना मिलने पे हम संसद में घुस गए, तो बीजेपी वाले खुद के ही खिलाफ षड्यंत्र रचवाएंगे क्या?
साहब सरकार के लिए बहुत कुछ करते हैं ये राजनीति में। आपको बता दूं कि ये बताइए, राम मंदिर का ताला किसने खुलवाया, पूजन शुरू किसने करवाया? CONGRESS पार्टी ने। जब हिंदुओं को एकजुट कर लिया CONGRESS पार्टी ने, तो उस समय रथ को लेकर के कौन जाने लगे? लाल कृष्ण आडवाणी। उनकी रथ को बिहार में लालू यादव ने पकड़ा। तो ये देखते हैं कि हमारे हाथ से क्या जा रहा है, उस चीज़ को जाने नहीं देना चाहते हैं। षड्यंत्र, ये तो षड्यंत्र का में महारत हासिल है इनका, और इस तरह के प्रधानमंत्री नहीं चाहिए। ये प्रधानमंत्री छप्पन इंच का सीना इनका किस लिए? हम जैसे एक्टिविस्ट, हम जैसे नेताओं को जेल भेजने के लिए, आतंकवादी कहने के लिए, पाकिस्तान भेजने के लिए, माओवादी कहने के लिए। लेकिन साहब आप आप अगर सही मायने में छप्पन इंच का सीना है देश के सम्मानीय प्रधानमंत्री महोदय, तो आप इसका निष्पक्ष जांच कीजिए और देश हित में, राष्ट्र हित में, क्योंकि देश का 135 करोड़ 40 करोड़ आवाम देख रही है, अगर आप नहीं किए सुपड़ा साफ, और इनका सुपड़ा साफ होना तय है 2024 में, ये इनका अब पुनः सरकार नहीं बनेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ RAJKUMAR PASWAN जी। तो देखा आपने किस तरीके से उन्होंने बोला कि निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। जिस तरीके से कल संसद में चूक हुई है, दो लोग घुस गए हैं, ये बहुत बड़ी चूक मानी जा रही है और भाजपा सरकार पे कई सवाल उठ रहे हैं कि अगर वो संसद की रक्षा नहीं कर सकते तो देश की रक्षा क्या करेंगे। इसमें आपका क्या मानना है हमें ज़रूर बताइएगा। कमेंट बॉक्स आप लोगों के लिए खुला है। धन्यवाद।